हेलो फ्रेंड्स वेलकूम तो माई चैनल शेशी कुपतास किचन आज में लेके आएँ चीजी वेजीटेबल पास्ता ये किट्स फेवरेट है बच्चे भी बड़े भी सब पसंद करते हैं आएए देखते हैं इसका रेस्पी वीडियो करते हैं शेटेबल को आगाव ये वेजीज मैकरोनी बनाने के लिए मैं पहले मैकरोनी को एक कप मैकरोनी ले ली है मैंने इसको दोल लिया है अच्छे से वाश कर लिया अरु निंग होटर में और मैं इसको उबलने के लिए रग देती हूं डप्रगे सॉफ्ट नि हो जाएग जालना है जिससे की अच्छे से ये डूप जाए और इसे में चमच टेल डालतुगे छोटा चमच जिससे ये स्टिकी नहीं होगी अलग लग रहेगी और थोड़ा सा सॉल्ट की डालतुगे और थोड़ा सा अभी जब सॉफ्ट हो जाएगी तब हम इसका बनाएंगे तब तक म मैंने ये पास्ता नक्राणी बॉइल करने रख दिया था इसमें मैंने तो रस्ममक डाल दिया था और ओल डाला था अब देखते हैं महाच से साथ मिन अबलते वे अभी बिलकुल सॉफ्ट हो गया है अब मैं पानी को ड्रेन कर लोगी स्विच आफ कर दिया है गैस मैंने और दालने से ये आपस में स्टिकी नहीं बनता है खिला खिला बनेगा अब इसके लिए मैं सब्जियां तैयार करती हूं अब मैं इसके लिए वेजिटेबल्स तैयार कर रहे हूं नौ स्टिक कडाई में मैंने दो चमच ऑल डाल दिया है ये चुटी चमच है इसलिए तीन डाल अब इसमें हम प्याज देखिए और से काटाब है डाइस अनियन है और मैंने दोनों सबजियां भी काट लिए ये शिम्ला में चे तीनों मिक्स की हैं लाल पीली और हरी ये बैल पेपर है येलो ए रेड और ग्रीन केप्सिकम है तीनों मिक्स कर लिए थोड़ा हम प्याज को पहले सॉटे कर लेंगे फिर हम इसमें बैल पेपर एड़ कर देंगे और इसके लिए मैंने एक टमाटर भी पुरा चॉप कर लिए अंदर से सीड निकाल दिया है लिकिन उसका सीड अब इसको हम थोड़ा से सॉट कर लेंगे जब काली मिच तुमेटो सॉस नौर्मल वाली और यह थोड़ी हॉट डेंट स्वीट तुड़ा बनाईगी और भी आप तीका बनाना है तो आप रेड चीली बॉर्डर भी डाल सकते हैं अगर आप गालिक पसूल करते हैं तो गालिक भी डाल सकते हैं लिकिन मैं नहीं डालती हू जालिक यह बच्चों को रचिटेबल्स खिलाने का भी बहुत अच्छा तरीका है उनको मैकरानी बहुत पसंद आती है पास्ता और वो इसली प्लेन खाते हैं मैं इसको चीजी बनाऊंगी इसके लिए मैं अमूर चीज मैंने लिया हूँ है वो भी डालूंगी वो लास्ट म प्याज ट्रांस्परेंट हो गया है मैं इसमें तीनों किम्ला में चुकाटी नहीं थी डाल देते हूं यह देखिए अभी से कितना कलर्फुल लग रहा है अभी थोड़ा सॉफ्ट हो जाएंगी तब तक हमें इसको फ्लेम थोड़ा हाई भी रख सकते हैं लेकिन इसको फ्लेम करते रही है खिलाते रही है नहीं तो प्याज को चलने का ड़ रहेगा बचते दो पड्लाव बचाण करते हूं देखिए मैं यह चीज नहीं रिख लेके आई हूं यह दे मैं डालें। इसमें कोय भी चीज आप ले सकते हैं आप पीजा चीज भी ले सकते हैं तो ग्रेट करके डाल दाल दीजिए लेकिन मैं यह चीज टालोंगी यह सॉल्ट अगर आम टमैटो पहले डाल देंगे तो बहुत जादा सौगी हो जाएंगे इसको भी 2 मिनट और हमने अभी करना है यह सब्सक्राइब तो अच्छे से सौट कर दी है थोड़ी क्रंची रखनी होती है इसमें अब मैं इसमें मैं क्रोणी भी आड़ कर देती हूं जो बॉइल मैं क्रोणी रखी दी मैंने इसमें क्रोणी क्रोणी लगी है अच्छे से मिक्स कर रहे हैं इसमें अब हम सौट एक्चली पहले मैंने बॉइल करते समय भी डाला था तो एक वेजिटेबल के तो इसी है अंगाजे से इसमें बहुत चमज की करीब सौट दाल दीजिए एक चमज मैं होट एंड स्वीट डाल दें यह ज़रूरी नहीं है आप इसकी जिंगे थोड़ा से रेड चिली सौट भी डाल सकते हैं यह मेरी टमैटो स्पाइसी वाली टमैटो है थोड़ा इसको तेस्ट तेनी के लिए मैंने डाला है यह थोड़ा ताले मिच्वी स्पिंकल कर रही है इसमें यह देखिए यह आप इसमें टेस्ट के गॉर्डिन डाल दीजिए मसाले अब इसको अच्छी से मिक्स कर देंगे वाँ क्या अच्छा अगर आ रहा है गरम गरम कोई भी टाइम आप इसको बना के पड़ावट खिला सकते हैं खुद भी खाईए बच्चे को भी खिला सकते हैं बच्चे नॉर्मल खाना कम पसंद करते हैं तो उनको यह बना के दीजिए क्योंकि इसमें सबजे अदली हुई आपका मन पसंद है अगर डालना है तो डाल लीजिए अदर वाइस आप इसको एज़िटीज भी रख सकते हैं विदाउड चीज मैंने चीजी मेकराणी बनाई है इसलिए मैंने इसमें चीज डाला है किट्स भी थोड़ा खाएंगे चीज उनके ली अच्छा रहता है इसलिए भी मैंने ज्यादा डाला है यह तो दिर में मैंट हो गयाएगा क्योंकि फ्रिज का है देखी सब मिक्स हो गया अच्छी से मैल्ट भी हो गया चीज हमारा अब हम इसको बस सर्विंग बॉल में डास्पर कर देते हैं हमारी रेटी है अब गैस का फ्लेम आफ कर रहे हूं देखें फ्रेंट चीजी पास्ता त्यार हैं सर्व करने के लिए आप में खाएं सब को खिलाएं बच्चों को बहुत पसंद आता हैं उनको खिलाएं थैंक्यों वर वाचिंग मैं वीडियो प्लीज अब चानल SHASHI GUPTA'S KITCHEN और प्लीज याएं श्यक्टा करें सेखें कीप आ वचिद कीण मीडियो थैंक्यों